आज हम आलू का एकदम क्रिस्पी करारा नाश्ता बनाने वाले हैं। वैसे तो आलू से बहुत सारा नाश्ता बनता है, लेकिन आपको इस नाश्ते को बनाने के लिए आलू उबालने और मैश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये झटपट नाश्ता है, इसको आप सिर्फ पाँच मिनट में झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये नाश्ता बिना सूजी, आटा, बेसन के बहुत ही क्रिस्पी बनता है। नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम recipe बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने पाँच कच्चा आलू छिलका साफ करके पानी से धो कर लिया है। सबसे पहले हम आलू को कद्दूकस करेंगे। यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी लिया है। आलू को हम इसी पानी में कद्दूकस करेंगे, जिससे आलू काले न हो, क्योंकि कच्चे आलू कद्दूकस करने बाद जल्दी से काले हो जाते हैं, इसलिए इसको हम पानी में कद्दूकस करेंगे। बहुत बारीक नहीं, आलू को हम थोड़ा मोटा कद्दूकस कर रहे हैं। इससे क्या होगा, नाश्ते में आलू का लच्छा दिखेगा। सभी आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम तीन चार बार पानी बदल कर साफ करेंगे, जिससे आलू में जो स्टार्च है वो न रहे। आलू को हमने पानी से धोकर छन्ने में छान लिया है। अब इसमें जो थोड़ा बहुत पानी है उसे हम हाथ से निचोड़ कर निकालेंगे। इस तरह से दोनों हाथ से अच्छे से निचोड़ लेते हैं, जिससे इसमें पानी बिल्कुल न रहे। अगर इसमें पानी रहेगा तो नाश्ता बढ़िया नहीं बनेगा, इसलिए पानी को हम अच्छे से निचोड़ कर निकालेंगे। पूरे आलू को निचोड़ कर पानी हमने निकाल दिया है। आप देख सकते हैं एकदम सूखा लग रहा है, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर हमने तीन पीस ब्रेड लिया है, इसको हम पीसेंगे। सभी ब्रेड को तोड़कर हम जार में डाल देते हैं। अब इसको हम पीस कर चूरा बना लेते हैं। आप देख सकते हैं ब्रेड का चूरा हमने बना लिया है। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर जो हमने आलू कद्दूकस किया था, इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च। आप चाहें तो इसकी जगह हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तीखा अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद डालेंगे आधी छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच सब्जी मसाला डाल देते हैं। हम पैकेट वाला मसाला डाल रहे हैं, इसकी जगह आपके पास जो सब्जी मसाले हैं उसको भी आप डाल सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। अब इसमें सौ ग्राम भुनी हुई मूंगफली को डालेंगे। मूंगफली को हमने दरदरा पीस कर लिया है। मूंगफली डालने से इस नाश्ते का टेस्ट बहुत बढ़िया बनता है, तो इसमें मूंगफली ज़रूर डालें। थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और यहाँ पर हमने जो ब्रेड पीसा है इसको आधा डाल देते हैं। अब सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। इसी तरह बिना पानी के सारे चीज़ों को मिलाकर तैयार कर लेते हैं, क्योंकि इसमें हमने नमक डाला है। नमक डालने से आलू जो है थोड़ा बहुत पानी छोड़ेगा, इस वजह से हम इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। अभी इसमें थोड़ा ब्रेड का चूरा कम लग रहा है, तो लगभग एक चम्मच चूरा और डालकर मिलाएंगे।
सारे चीज़ों को मिलाते हुए मिश्रण को हमने तैयार कर लिया है। अब इसका हम कटलेट बनाएंगे। तो पहले थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और इसे गोल करते हुए चपटा करेंगे, यानी कि इसको हम टिक्की का शेप देंगे। चपटा करने से पहले हम इसे ब्रेड के चूरा में कोट करेंगे। अच्छी तरह से इसको हम लपेट लेते हैं, जिससे इसमें ब्रेड पूरी तरह से चिपक जाए। अब इसे हम हल्का सा चपटा करके टिक्की का शेप देंगे। इस तरह से पूरे मिश्रण का हम कटलेट बनाएंगे। इसको हम प्लेट में रख देते हैं। आप चाहें तो इस नाश्ते को कोई भी शेप दे सकते हैं, जो आपको पसंद है। गोले, चपटे, लंबे आकार में बना सकते हैं। इसमें जो ऊपर से ब्रेड लग रहे हैं, ये नाश्ते को बहुत करारा बनाएंगे। ये खाने में बहुत बढ़िया लगते हैं। इस नाश्ते में सबसे खास बात यह है, इसको बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और बहुत ही कम चीज़ों में आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। आप इसको कभी भी सुबह शाम के नाश्ते में झटपट से बना सकते हैं। सारे कटलेट को बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब इसको हम तेल में तलेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर कटलेट तलने के लिए तेल हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब गैस को हम थोड़ा मीडियम में करेंगे और इसमें पूरे कटलेट को डालकर फ्राई करेंगे। एक एक करके हम सारे कटलेट को तेल में डाल देते हैं। इसको तलने के लिए तेल हमने पहले से अच्छे से गर्म किया था। अब गैस को मीडियम में करके इसे हम फ्राई करेंगे, क्योंकि ये कच्चे आलू हैं, इसको हम मीडियम आंच पर तलेंगे, जिससे अंदर तक अच्छे से पक जाए और ऊपर से एकदम करारे बने। ऊपर से सुनहरे रंग में होने तक हम इसको फ्राई कर लेते हैं। ये कटलेट फ्राई करने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस ध्यान रखें, इसे बहुत तेज़ आंच पर न तलें, क्योंकि तेज़ आंच पर ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और ऊपर से जल्दी से लाल हो जाएंगे, इसलिए इसे मीडियम आंच पर तलें। ये कटलेट सुनहरे रंग में फ्राई हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है कटलेट का। अब इसे हम तेल से निकाल लेते हैं। पूरे कटलेट को हमने फ्राई कर लिया है। अब गैस को बंद करेंगे। इसके आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कितने करारे बने हैं। ऊपर से ये बहुत क्रिस्पी लग रहा है। अब इसको हम पास से सुनाते हैं कितने करारे बने हैं। इसके आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कटलेट कितने क्रिस्पी बने हैं। अब इसे हम तोड़कर दिखाते हैं कि ये अंदर से कैसा है। तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं अंदर कितना बढ़िया लग रहा है। पूरे आलू के लच्छे दिख रहे हैं। ये अंदर तक अच्छे से फ्राई हुआ है। इस तरह कटलेट आप घर पर बनाकर हरी चटनी टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं। अगर घर में अचानक मेहमान भी आ जाएं तो इस नाश्ते को आप झटपट से बनाकर चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया नाश्ता है। आप इसे कभी भी सुबह शाम के नाश्ते में बना सकते हैं।